हैलो एवरीबन वल्कम टू माई चैनल तो आज की इस वीडियो में हम भहुत ही सुन्दर सी सूट में बैक ने गले की डिजान बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग लिया इसको इतरसे फोल्ड करेंगे फिर हमें आपर क्या करेंगे गले की चोड़ाई नापे करेंगे और इतरसे गले की गुलाई करेंगे फिर हमें यहाँ पर क्या करेंगे कुछ इतरसे कटिंग करेंगे तो हमने यहाँ पर कटिंग भी कर लिया है दूसरी तरह भी हमें यहाँ पर निशान लगा लेते हैं ठीक है इसको हमें कपड़े पर भी चिपका देना है ठीक है और उसके बाद में हमें याँ पर क्या करेंगे साथ में कुछ इत्रह से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे तो यहाँ पर मैंने सिलाई को भी लगा दिया है बचे हुए कपड़े की हमें आपर कटिंग करेंगे और उसके बाद में हमें आपर इसको फोल्ड करेंगे और वी सेंटर पर निसान लगा देंगे यहाँ पर कट भी हमें वी सेंटर पर लगा देना है तो हमने कट भी लगा दिया है अब हमें आपर सूट को लेंगे तो इसको सीधा रखेंगे और हैंपर भी वी सेंटर पर निसान लगा देंगे और कट भी लगा देंगे वी सेंटर पर फिर हमें आपर क्या करेंगे इसको सीधा ही रखेंगे और जो हमारी गले की पट्टी है इसको भी हमें इस तरह से रख लेना है ठीक है दोनों कट को इस तरह से मिला कर रखेंगे और रखने के बाद हमें सिलाई लगा देनी है और दोस्तो प्लीज इस वीडियो को लाइक भी कर देना क्योंकि यहां आप लोग लाइकन न भूल जाते हो तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना यहां पर बचे हुए कप्डे की कटिंग करेंगे और इसमें हमें कट लगा देना है फिर हमें यहां पर इस पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और fold करके भी हमें इतरा से शिलाई लगा देनी है ठीक है पूरे गले में हमें याँ पर शिलाई को लगा देंगे तो इतना हमारा गला बनकर त्यार हो गया है देखिए आप लोग देख सकते हैं तो अब हम इसमें क्या करेंगे डिजान बनाएंगे तो इसके लिए मैंने यहां पर चोकूर कप्रा लिया है इसकी चोड़ाई लंबाई हमारी धाइन चाहे तो इसको हम कुछ इतरह से फोल्ड करेंगे ठीक है और यहां पर एक हमें डोरी बनानी है तो डोरी को हमें यहां पर इतरह से फोल्ड करेंगे और fold करके इसको यहाँ पर रखेंगे भी center पर और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे फिर supply के साथ हमें इस तरह से cutting कर देना है तो कुछ इत्रे की हमें design बनानी है ठीक है फिर हमें आपर इस design को इस तरह से रखेंगे गले की उपर ठीक है और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है यहाँ पर दूसरी design को भी हमें आपर इस तरह से रखेंगे और रखने के बाद सिलाई लगा देंगे जो हमारी design है उसको हम एक इंच नीचे की तरफ रखेंगे ठीक है और रखने के बाद सिलाई लगा देंगे तो पूरे गले में हमें इसी तरीके से डिजाइन को सिल लेना है आप लोग वीडियो को आइंड तक जरूर देखें से आप कोछ इसे समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से गले की डिजाइन बनाई तो यहाँ पर मैंने पूरे गले में कुछ तरह से डिजाइन को सिल लिया है ठीक है अब हम इसमें क्या करेंगे लेश को सिलेंगे तो लेश को हमें यहाँ पर रखेंगे और रखने के बार सिलाई लगा देंगे तो हमारा गला गुलाई में है तो गुलाई में ही हम यहाँ पर लेस को सिलेंगे ठीक है तो यहां पर देखी मैंने लेस को भी सिल लिया है इसमें हमें डबल सिलाई लगानी है और यहां पर हमारा जो गले का डिजान बुबन कर तयार हो गया है देखी कितना सुन्दर सा हमारा गले का डिजान बना है तो उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना बूलें और बैला कन को भी दबा दें जिससे जो अमारी आने वाली वीडियो है वो आपनों को सबसे पहले मिलेगी तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई आखी तक वीडियो देखने के लिए ठाइंक्यू